ही गाइस वेल्गम टू माई चानल इंडियन मॉम कांचन्स आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक मास्क जिससे आप हैस्पा कर सकते हो घर पे ही और वह मास्क बनाने के लिए कोई भी इंग्रिडट आपको पर्चेस करने की जरूरत नहीं है सारे इंग्रिडट आप आपको डरने की भी जरूरत नहीं है कि आपके हैर कोई डैमेज होंगे या कुछ तो उल्टा ये आपके हैर को बहुत ही सौट स्मूद और शाइनी बना देगा और आपके जो डैंटरफ है उसे भी कम कर देगा मतलब ख़तम ही कर देगा एक्चुली एक ही उसमें आपको रि यंव सब्सवार क Harun नेयुए बहुत होते हैं तो जो भी प्रडाकी इसे कहाईट्र होता है उससे करना है है ओक यह एड़ करना है हमें फ्रेश कोकोनट मतलब यहां पर मैं कोकोनट का वाटर पीती हूँ तो यह जो कोकोनट उसमें अंदर का मिलाई निकलती है तो वह मैंने यूज किया है इसमें और उसका में मिक्सिमें अच्छे से पीश लेना है और उसका पेस्ट इस तरह से बन जाएगा अगया आप देख सकते हो इस तरह से थिक पेस्ट बन जाएगा और उसमें एड़ करना है हमें वन लेमन पूरा वन लेमन हमें उसमें एड़ करना है हमें और उसके बाद हम यहां पर पेरशुट का कोकोनट उइल ले रही हूँ 100% प्यूर कोकोनट उइल तो वह झाएज कर तो यह भी आपको थोड़ा सा ही उसकरना है मतलब दो स्पून और दो स्पून कोकोनट ओल तो इस तरह से आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है इस पैक को और देन आपका जो मास्क है वो रेडी हो जाएगा कि अप्लाई करने से पहले आपको क्या करना है टैंगल्स को रिमूव करना है आपके हैर के सब टैंगल्स को रिमूव हो जाने चाहिए फिर आपको हैर पैक करना है और देखिए आपको इतने अच्छे से हैर पैक रेडी हो चुका है हमारा तब अम लोग इसे अप्लाई कर ले था कि अपने हैंके उससे पैले में त्रोगते हूं कि अपने हमेंदधर्द के सब्सक्राइब करने तो आपको लिए प्रॉब्लम नहीं होगा इस वजह से टैंगल्स को रिमूव करना जरूरी है और इसे न आपके जो डैंडर्फ का प्रॉब्लम है वो भी दूर हो जाएगा क्योंकि हमने इसमें कुछ इंग्रिडियंट्स ऐसे मिलाये हैं जिससे आपके डैंडर्फ भी रिमूव हो जाएगा आपके सारे प्रॉब्लम हैर के मतलब दूर हो जाएंगा अप लोगों को पता हिये कि मेरे हैर थोड़े से ड्राइ ड्राइ लग लग रहे थे आप मैंसे किसी ने मुझे कमेंड्ट भी की थी कि आप हैर्रीट्मेंट कर लो तो इस वजह से मैं हैर्रीट्मेंट करने वाली तो इसी वज़े से मैं सोच रही थी कि पहले ये hair pack apply कर लेती हूँ क्योंकि इसका effect बहुत ज्यादा अच्छा है मतलब मैंने पहले भी इसे try किया हुआ है इसी वज़े से मैंने सुझा चलो पहले आपके साथ share कर लेती हूँ क्योंकि हर कोई hair treatment नहीं कर सकता है तो hair treatment थोड़ा सा महंगा आता है आपको लोगों को पता ही है smoothing या rebonding कुछ भी करने जाओ तो 6000 तक तो आप पकड़ ही लो तो 6000 तक खर्चा हुई जाता है आपके hair length के according तो इसी वज़े से थोड़ा सा महंगा जाता है treatment तो हर कोई afford नहीं कर पाता है इसी वज़े से मैंने सुझा चलो आपके साथ ये hair pack share कर देती हूँ अच्छली मैं करने वाली हूँ बट थोड़ा time है लगेगा मुझे hair treatment करने में जिसी होज़े से ये hair pack करूँगी तो थोड़ा सा मेरा जो hair के dryness है वो दूर हो जाएगा इसी होज़े से मैंने सुझा चलो ये hair pack apply कर लेती हूँ और इसी तरह से आपको सारा मतलब hair pack अच्छे से apply करना है, मतलब root tuck आपको लगाना है इसे आपके scalp तक लगाना है और अच्छे से Masaj करनी है तो पूरा आपको hair pack अच्छे से लगाना है और आपके length के according ये hair pack आप बना सकते हो तो पूरा अच्छे से लगेगा और उसके बाद आपको अच्छे से मसाज करनी है ताकि ये अच्छे से आपके स्काप में लग जाए और आपका जो डेंडरिफ है भी निकल जाए और आपके हेर भी कापी ज़ता सौफ्ट हो जाएंगी इससे आप देखी लोगे अप्टर रि अपको हेर पे भी लगाना है इसे और आपको स्काल्प पे भी लगाना है इसे अच्छे से ताकि आपके हेर भी अच्छे हो जाएंगी आपके स्काल्प भी सब्सक्राइब करें अब हम लोग करेंगे कि बालों को अब बांद के ऊपर लग और इसे हमें एक घंटे तक काम का सके अच्छा से अब होर गांगया अपको इसके लेना है और डिन आपको इसे र्यारिक करके शिरम वगर अपप्लाई करना है और आप देख सकते हो उसका रेज़ल्ट बहुत ही अच्छा है और बहुत ही सप्ट और शाइणी हो जाते है आपके हेयर मतलों refere ay आपको इस तरह से मैं दिखा लेती हूँ आपप आप देखके सकते हो लाइट का अगर इफेक्टाइए इस पर पड़े गा था तो बहुत जदा शाइन दिखें गो हैर और बहुत स्वाक्ट हो गया है और आप देख सकते हो रिजसार पैले मेरे हिर किह से थे और बहुत यहाइय के उदू है और डेंटर भी बहुत दादा हो गया था तो डेंटर अभी बिल्कुल नहीं लिख रहा है मैं क्लोज करके आपको फिर से दिखा देती हूं आप देख सकते हो स्काल्प में बिल्कुल डेंटर नहीं है तो इस तरह से आपका डेंटर भी पूरा ही हट जाएगा और एक यूज म से डालती रहती हूं और आप में से कोई अगर मराथी मुझे देख रहे है तो मेरा एक मराथी व्लॉक चैनल भी है तो आप चाहो तो मुझे वहाँ पर भी सब्सक्राइब कर सकते हो डोनों चानल का लिंक आपको डिस्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आप चाहो तो मु